कुछ लोग गुड़ खाईए, कुछ लोग काकवी खाईए, माने जिसको राब कहते हैं, जितना जाड़े का समय है न, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक राब भरपूर खा सकते हैं, दही में राब खाईए, दूद में राब खाईए, हलुआ राब का बनाईए, ग मिला के गुड़ खाईए, दूद में गुड़ कभी मत मिलाईए, दही में मिला के खाईए, तो दूद में कैसे खाईएंगे जी, दूद में ऐसे खाईएंगे कि पहले गुड़ खा लीजे, पीछे से दूद पी लीजे, या दूद पी लीजे, पीछे से थोड़ा यहाव यंजन मिलता है उसका नाम है दही चूडा दही चूडा ही कहते हैं चूडा ये मिथिला में मैंने क्षाया और ऐसा अदभुत है जो दुनिया में शायद कहीं न हो मिथिला मने एक एरिया है बेहार का करीब आट-टस जिले उसमें आते हैं उन जिलों में जब भी आप तो मेहमान को वही परोसके लाते हैं तो मैं भी महमान जैसा ही रहता हूं तो मुझे हर घर में दही चोड़ा मिलता है तो वह दही डालके लाते हैं उपर से गुड़ डालके लाते हैं दही के ऊपर गुड़ रहेगा तो मैंने कई बार कहा कि अलग प्लेट में गुड़ ले आ तो दही में गुड मिलाके ही खाईए अगर आप दही खा रहे हैं तो गुड मिलाके ही खाईए तो दही के कई दोश जो आपके लिए अनुकूल नहीं है वो भी खतम हो जाते हैं और दूद में गुड कभी भी मत मिलाईए एक जगे तो वो ये कहते हैं कि दूद खाली पी ली तिल पट्टी कहते हैं गजक गजक तो भरपूर गजक खाए क्यों खाईए जी तिल है और गुड़ है गुड़ में जो केमिकल है और गैनिक तिल में लगवक वही सब है जो गुड़ में तिल भी छारी है गुड़ भी छारी है और दोनों छारी चीज़ें खाएंगे तो मुंगफली है मुंगफली भी चारी है और गुड़ भी चारी है तो मुंगफली और गुड़ मिलाके वो पट्टी आती है वो खाईए बच्चों को खिलाईए और आपके पास जो भी प्रप्रेशन है गुड़ तिल के गुड़ मुंगफली के वो सब बनाईए और ये जो ती खा रहे हैं, गुड़ खा रहे हैं, मुंगफली खा रहे हैं, कफ बढ़ने की बिलकुल संभावना नहीं, तो जिंदगी में कफ के रोग आने की संभावना नहीं, अब जानते कफ का सबसे खराब रोग क्या है, मोटापा, मोटापा कम करना है, तो भरपेट गुड़ खाईए भरपेट तिल खाईए, भरपेट मुंगफली खाईए, मुटापा भी कम हो जाएगा हाँ, आपको डर है ना तिल खाएंगे जी उसमें से तेल है तेल तो है तिल में, लेकिन वो HDL वाला LDL वाला नहीं है, VLDL ये मुटापा जो है ना वो VLDL और LDL का चक्कर है HDL जैसे ही बढ़ेगा, मुटापा अपने आप कम होगा पेट अंदर ही जाएगा, आप में से कोई भी मेरे कहने पर तीन महीने एक एक्सपरिमेंट कर लीजे तिल चबा चबा के खाईए खाने के बाद तीन महीने के बाद वजन ना पेंगे आठ दस किलो कम मिलेगा कम से कम इतना कम मिलेगा खाना खाया, खाने के बाद आप सौफ खाते हैं ना सौफ की जगे तिल खाये और काला खाया, तो और ज़्यादा वजन कम मिलेगा काला तिल, एक है सफेद काले के गुणवत्ता सफेद से भी जादा है लेकिन ये इनी चार महिनों में गर्मी में अगर आप में यही तिल खाया तो प्राबलम आएगे बागवट जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है ये फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत ज़्यादा लिबरल हों तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करिए या खतम करिए फिर कुछ और चीज आएगी वो क्या आएगी वो में बता दो लेकिन आप ये करके देख लीजे चार चीजों को ज़्यादा उपयोग आप करेंगे वजन आपका कम होता जाएगा पेट का अमल कम होता जाएगा घुटनों के अंदर का जो कई बार कहते हैं न डॉक्टर यूरिक एसिड जमा हो गया जी यूरिक एसिड यूरिक एसिड जैन नहीं है तो शहद है शहद में बागवट जी कहते हैं छोटी मदुमक्खी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको पूछ लीजे